बहुत सारा वेलकम है आपका इस वीडियो में। एक फ्रूट के अंदर जो सीड होता है उसमें कौन-कौन से पार्ट हैं और कैसे वो एक नया प्लांट बना देता है, जानेंगे आज की वीडियो में with 2 minute concept in biology. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि सीड का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो सीड जो है तीन पार्ट से मिलकर बनता है, seed coat, zygote and endosperm. ये स्ट्रक्चर जो आपके सामने है ये सीड का ही स्ट्रक्चर है, जिसमें जो सबसे बाहर वाली लेयर है इसको टेस्टा बोलते हैं, इसके अंदर वाले जो है उसको टेगमन बोलते हैं। दोनों को अगर मिला दिया जाए तो उसको seed coat बोलते हैं, यानी seed coat दो लेयर से मिलकर बनता है। इसके बाद ये जो अंदर वाला पार्ट है इसे हम जाइगोट बोलते हैं, जो मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन से बनता है और आगे जाकर embryo बनाता है, और ये embryo ही आगे जाकर एक नए प्लांट की फॉर्मेशन करता है। ये वाला पार्ट जो है इसको एंडोस्पर्म बोलते हैं, जो बनता है fusion of polar nuclei and male gamete, और इसका काम होता है फूड को स्टोर करना, कि जब कभी भी जाइगोट आगे ग्रोथ करेगा तो उसे फूड की रिक्वायरमेंट होगी तो एंडोस्पर्म वो फूड देता है। ठीक है, आगे बात करें तो यहां पर देखिए ये जो जाइगोट अभी हमने देखा था ये धीरे-धीरे एंडोस्पर्म को खाता रहेगा, यानी यूज करता रहेगा, और एक ऐसे स्ट्रक्चर को बना देता है जिसे हम embryo बोलते हैं। इस embryo को मैंने यहां से निकाला और यहां रख दिया क्योंकि हमें इसके बारे में पढ़ना है। तो देखो embryo में ये जो बीच वाले स्ट्रक्चर है, ये जो लाइनिंग है, इसको बोलते हैं एम्ब्रियोनल एक्सिस। एम्ब्रियोनल एक्सिस में ये ऊपर वाला पार्ट जो है इसको एपिकोटाइल बोलते हैं, और एपिकोटाइल आगे जाकर plumule बना देता है, और ये plumule आगे जाकर शूट सिस्टम बनाता है। यानी प्लांट का जो ऊपर वाला पार्ट हम देखते हैं जिसमें लीफ होती है, फ्लावर होता है, फ्रूट होता है, स्टेम होता है, वो शूट सिस्टम है और वो सीड के plumule से बनता है। नीचे वाले पार्ट को हम हाइपोकोटाइल बोलते हैं, जो आगे जाकर radicle में कन्वर्ट हो जाता है, और ये radicle बनाता है रूट सिस्टम को, जिसमें प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी और रूट हेयर्स आते हैं, वो सब बनता है सीड के radicle से। और ये जो दो विंग लाइक स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये होते हैं कोटिलिडन्स। ये embryo जो है एंडोस्पर्म को खाता रहेगा, जितना फूड यूज करना है वो कर लेगा, बच जाता है उसको यहां अपने कोटिलिडन्स में स्टोर कर लेता है ताकि आगे यूज कर सके। So this is the structure of seed. आगे क्या है देखो, यहां हमने देखा है जाइगोट था पहले, जाइगोट ने एंडोस्पर्म को खाया और embryo बना दिया। embryo अब खाएगा कोटिलिडन्स को और आगे जाकर एक न्यू प्लांट बना देगा। देखो यहां पर ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये कोटिलिडन्स होती है, नीचे निकलता है radicle, ऊपर निकलता है plumule. ये आगे जाकर शूट सिस्टम बना देगा और ये आगे जाकर रूट सिस्टम बनाता है। आप देख सकते हैं ये शूट सिस्टम हो गया और ये रूट सिस्टम हो गया। So this is the structure of seed and germination of seed. तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर से कर देना। Thank you.